अहेर अभय उत्तमराव है और मैं आज आपको मैंने वेश्डिप कंपोजर का यूज में लगबग पास ते छे मैंने से कर रहा हूँ और मुझे उसका बहुत ज्यादा यूज किया है मैंने और उसका रिजल भी मेरे को आच्छे मिला है मैं आज लोगों को एक नवी चीज बताना चाहता हूँ मैंने चार टाकी में आप सामने देख सकते हो एक हजार की एक है और दो पास सो लेटर के तीन है और एक देड हजार का काला ड्रम है इसमें मैंने Rec decomposer तायर किया है जो काला drum है उसमें मैं Macro Neutrinen तायर करता हूँ और जो नीले drum है उसमें मैं Rec decomposer तायर करता हूँ तो मैं आज आप लोगों को एक आज नहीं बात बताना चाहता हूँ कि मैंने Rec decomposer जल्दी तायर होने के लिए और उसका circulation चलू रहने के लिए क्यू चालू रहना चाहिए इसका न कारण के जितना circulation चालू रहेगा उतने ओजी ओनू को बढ़ने में ताकत मिलेगी हो और जल्दी तायर होगा मेरा खेत बढ़ा है इसके लिए मेरे को ज्यादा टंकी लगती है लेकिन मैंने वो सर्कुलेशन चालू रहे डिकम्पोजर का तो इसके लिए उसके एर पंप लागा है एर पंप मैंने एमेदनगर हमारा डिश्टिक है वासे खरिदाए हम जो फिश्टैक में जो एर पंप देखते हैं होटेल में इधर उदर जाते हुए जाते हैं तब देखते हैं उसमें बुलबुले निकलते रहे पानी में फिश्टिक को जो ऐक्षिजन चाहिए उसके लिए वो एर पंप लागाया रायता है तो मैंने भी वह एर पंप खरिद के हमारे डिकम्पोजर में लगाया है तो मैं आप लोग को दिखाना चाहता हूं यह मेरा सेंट्रलाइजेशन क्या है मैंने पूरे खेट को इधर से डिकंपोजर वगर जाता है और यह सेंट्रलाइजेशन है ड्रीप का और ड्रीप के साथी मैं पूरा वेश्ट को इधर से डिकंपोजर वगर जाता है और यह सेंट्रलाइजेशन है ड्रीप का और ड्रीप के साथ ही मैं पूरा वेस्टिंगम परजर छोड़ता हूँ तो चलो मैं आप लोगों को वो दिखाता हूँ चलो मैं आपको अभी डिकंपरजर में जो एर पंप लगा है वो दिखाता हूँ पहले मैं मैं 200 लेटर में माइक्रो नूट्रन तायर करता हूँ जिसमें तीन प्रकार की तेल वरगे दाल है और तीन प्रकार की तेल वरगे भीजहें और उसमें तामबा और लोगे के कुछ तुक्ड़े डाले हैं इसमें मैं डीकंपोजर टायर करता हूँ यह लग बखला हजार लेटर की टाकी है और जो मैंने आपको यह पम दिखा रहा हूँ वह ऐसा है पानी में बुलबुले उपर से वह एर किषता है और नीचे एर छोड़ता है यह 500 लेटर का मेरा ड्रम है इसमें आप देख सकते हैं इसमें बुलबुले उदर से एर पकड़ के वह डीकंपोजर में छोड़ता रहता है सुब और श्याम हमको जो डीकंपोजर को डंडे से हिलाना पड़ता है वह हिलाना नहीं पड़ता और उसमें एरेशन चालू रहने के कारण उसमें जीवानों की बड़ो त्रीजल्दी होती है जो हमारा डीकंपोजर साथ दिन में तायार होता है उलग बग दो या तीन दिन में अच्छी तरह से तायार होता है और यह भी मैंने इस टंकी में भी लगा कि राखा है ओ यह पाइप है ओ उपर से आता है तो मैं आपको ओ डबे में बारिश को इस चलू रहता है इसकी वदर से जो हम सोलुशन मनते डीकंपोजर का वह अच्छी तरह से घुल जाता है नीचे उसमें एर की जादा से जाद आप जादा मातरा में ऑक्सीजन चलता है तो मैं आपको जो मैंने एर पंप लागा है ओ दिखाता हो ओ एर पंप यह लग बग ल पानी में बुलले उपर से वो एर कetic up और नीचे चोड़ता है जहेम एपास्थ लेटर कमेरा ड्रम है इसमें आप देख सकते हैं एसे बुल बुले उदर से एर पकड़के डीकंपोजर में छोड़ता रहता है सुब और शयम हमको जो डीकंपोजर को डंडे से हिलाना पड़ता है वो हिलाना नहीं पड़ता और उसमें एरेशन चलू रहने के कारण उसमें जीवानों के ढ़्ड उत्री जल्दी होती है जो हमारा decomposer साथ दिन में तयार होता है उलग बग दो या तीन दिन में अच्छी तरह से तयार होता है और यह भी मैंने इस टंकी में भी लगा के रखा है वो यह पाइप है वो उपर से आता है तो मैं आपको ओडबे में बारिश को बारिश न लगने के कारण उसको डबे में रखा है मैं आपको वी दिखाता हूँ पहले यह ऐसे बुडबुड़े चलू रहते है उसमें एरेशन चलू रहता है इसकी वदर से जो हम सोलुशन मनते डिकंपोजर का वह अच्छी तरह से घुल जाता है नीचे उसमें एर की जादा से जाद आप जादा मातरा में ऑक्ष हमरी सिंगल फेजे उसकी लाइट लगती है और एक रथिंग लगती है और बारिश से भीगने भीग भीगना जाए है, इसके लिए मैंने इसको डबे में लगाई रहा है, आप इसको किसी भी फिश सेलर से ले सकते हो, और इसका अच्छी तरफ से युज़ कर सकते हो, इसमें मैंने अभी आपको एर पंप दिखा है, वो हमारा जो तेल का डबा है उस में ने फिट किया है और इसका मैं अच्छी तरह से यूज कर सकते कर रहा हूँ धन्यवाद थेंक्यो जे हिन जे महाराष्ट्रा